diggi puri ka raja बाजे छे नौबत बाजा, इस भजन की स्वर लहरियां तो आपने बहुत बार सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस डिग्गीपुरी का यानी ये डिग्गीपुरी कहाँ पर है और इस भजन के अंदर जिसे राजा संबोधित किया गया है वो कौन है? तो आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको डिग्गीपुरी दिखाएंगे, डिग्गीपुरी का फोर्ट दिखाएंगे और ये बताएंगे कि इस भजन के अंदर राजा किसको संबोधित किया गया है, और साथ ही ये भी बताएंगे कि जो डिग्गीपुरी का जो गढ़ है यानी डिग्गी का जो गढ़ है उसके अंदर रियासत काल के अंदर आज़ादी से पहले किस राजवंश ने शासन किया। अपने आंचल में एक समृद्ध ऐतिहासिक, धार्मिक और सांस्कृतिक वैभव समेटे डिग्गी कस्बा जयपुर से लगभग 80 किलोमीटर दूर स्थित है। यहाँ रियासतकालीन एक भव्य एवं विशाल गढ़ बना है जो यहाँ के खंगारोत कछवाहा शासकों के शौर्य और पराक्रम की अनेक घटनाओं का साक्षी है। डॉक्टर राघवेंद्र सिंह मनोहर की पुस्तक राजस्थान के खंगारोत कछवाहों का इतिहास के अनुसार डिग्गी खंगारोत कछवाहों का एक प्रमुख ठिकाना है जो मालपुरा परगने के अंतर्गत आता था। यहाँ के खंगारोत कछवाह राव खंगार के आठवें पुत्र भाखर सिंह जी की वंश परंपरा से है। इस वंश में हरि सिंह जी खंगारोत प्रसिद्ध सेनानायक हुए जो आमेर राज्य के स्तंभ माने जाते थे। डिग्गी ठिकाना रिकॉर्ड के अनुसार हरि सिंह जी के बड़े भाई विजय सिंह जी को विक्रम संवत 1740 में 22 गांवों सहित डिग्गी की जागीर मिली थी।
डिग्गी ठिकाना वो खंगारोत राव खंगार जी के वंशज है, जो उन्होंने नरैना में नारायण दास जी हुए, उनके बाद द्वारका दास जी हुए। द्वारका दास जी तिलोनिया और साखुन में उनकी जागीरी थी। तो द्वारका दास जी के लड़के थे अजब सिंह जी, वो लामिया की तरफ आए थे। वो लामिया में आने के बाद अजब सिंह जी के दो लड़के हुए थे, विजय सिंह जी और हरि सिंह जी। तो विजय सिंह जी को ये उनको जागीरी में विजय सिंह जी को ये दिया गया था। विजय सिंह जी की औलाद नहीं होने की वजह से हरि सिंह जी, जिन्होंने लांबा हरि सिंह बसाया था, उनके पुत्र गज सिंह जी यहाँ के बाद में वारिस हुए। तब से ये चला रहा है। इनके मुख्य ठिकाने लामिया, मेहंदवास जो ठिकाने थे, ये डिग्गी ठिकाना, और लामिया से और यहाँ गोद आते रहे। और नारायण सिंह जी को संग्राम सिंह साहब को औलाद नहीं होने की वजह से नारायण सिंह जी को लामिया से इन्होंने गोद लिया था। और नारायण सिंह जी के दो पुत्र हुए थे, अशोक सिंह जी और राम प्रताप सिंह जी, जो आज अशोक सिंह साहब स्वर्गवास पधार गए और राम प्रताप सिंह जी यहाँ के आज सब कुछ करता जागीरदार, वो देखते हैं, कोई करते हैं पूरा।
जैसा कि गिरवर सिंह जी ने बताया, इस राज परिवार के चार ठिकाने हैं, लांबा, लामिया, जुनारदार, मुंडिया और डिग्गी। ठिकाने में जब कभी किसी ठिकानेदार के संतान नहीं हुई तो उक्त ठिकानों से एक ही परिवार होने के कारण गोद लाए गए। यहाँ के शासकों ने समय समय पर आमेर के लिए कई युद्ध अभियानों में भाग लिया। यहाँ के ठाकुर कल्याण सिंह जी ने मराठाओं के खिलाफ कई युद्धों में भाग लेकर वीरता प्रदर्शित की।
ठाकुर कल्याण सिंह जी ने आमेर के साथ ही मेवाड़ राज्य की भी सेवाएं की। यहाँ के एक ठाकुर जगत सिंह जी शिव भक्त थे। उनकी एक ठाकुरानी उदावत जी ने गोपीनाथ जी का मंदिर बनवाया। दूसरी ठकुरानी मेड़त जी ने वृंदावन में मंदिर बनवाया। इन्हीं ठकुरानी मेड़तनी जी की एक पुत्री रतन कंवर हुई, जिन्होंने डिग्गी में सीताराम जी का मंदिर बनवाया। डिग्गी के राज परिवार द्वारा बनवाए गए इन मंदिरों को देखकर उनकी धार्मिक अभिरुचि का पता चलता है। यही नहीं, डिग्गी राज परिवार की महिलाओं ने डिग्गी, वृंदावन, लांबा, मालपुरा, चांदसेन आदि कई स्थानों पर पेयजल के लिए बावड़ियां बनवाई और मंदिरों का निर्माण कराया। गढ़ में एक बड़ा दरबार महल, अमर निवास, रनिवास, माता जी का मंदिर, विशाल एक कुआं, सीताराम जी का मंदिर, नटवर जी का मंदिर जैसे कई निर्माण हैं। ऐतिहासिक दृष्टि से उपयोगी एक शिलालेख भी गढ़ की दीवार पर लगा है, जो मेवाड़ के महाराणा सांगा के निधन से संबंधित है। काले पत्थर पर लिखे इस शिलालेख में राणा सांगा के घायल होने पर डिग्गी गढ़ में एक वैद्य जी द्वारा इलाज कराए जाने की बात लिखी है। स्थानीय लोगों ने हमें बताया कि डिग्गी में कोई तिवारी जी वैद्य थे जिन्होंने राणा सांगा का उपचार किया था। देश की आज़ादी के बाद देसी रियासतों का विलय हो गया, तब यहाँ के शासकों ने लोकतांत्रिक प्रणाली में विश्वास रखते हुए चुनाव में भाग लिया और कई चुनाव लड़े और जीते भी।
नारायण सिंह जी को उन्नीस सौ बावन में संग्राम सिंह जी ने गोद लिया था। उसके बाद वो राजनीति में कदम रखा उन्होंने और उन्नीस सौ सत्तावन में कांग्रेस से विधायक रहे यहाँ से। उसके बाद उन्नीस सौ सतहत्तर में रहे और उसके बाद उन्नीस सौ पिचासी में जनता दल से विधायक रहे। उन्होंने छः बार मालपुरा से विधानसभा चुनाव लड़ा, जिसमें तीन बार उनको पराजय का सामना करना पड़ा और तीन बार यहाँ से विधायक रहे।
डिग्गी की पहचान है यहाँ के कल्याण जी महाराज का मंदिर, जहाँ दूर दूर से भक्तगण शीश नवाने आते हैं। हमने शुरू में जिस भजन का जिक्र किया वो इन्हीं कल्याण जी को diggi puri ka raja संबोधित कर गाया जाता है। इस मंदिर के बारे में एक अलग वीडियो में हम जानकारी देंगे। तब तक जुड़े रहे हमारे फेसबुक पेज शौर्य गर्जना न्यूज़ और यूट्यूब चैनल Gyan Darpan के साथ। और हाँ, आप चाहें तो इस गढ़ में अपनी या अपने बच्चों की शादी कर राजसी शादी का शौक पूरा कर सकते हैं, जिसकी बुकिंग के लिए इनकी वेबसाइट पर संपर्क करें। धन्यवाद। जय भारत, जय राजपूताना।